Hello friends, welcome to plastics world. आज हम पढ़ेंगे Polystyrene. कमोडिटी PLASTICS है ये जो स्टायरीन है, तो इसके बारे में हम आज पढ़ेंगे कैसे ये Manufacturing होता है, क्या-क्या मेथड है Manufacturing का, क्या इसका Properties है और क्या एप्लीकेशंस है। ठीक है, तो आइए देखते हैं कैसे बनता है Polystyrene. जैसा कि आप सभी जानते हैं कि मोनोमर, छोटे-छोटे मोनोमर को मिला के एक चेन बनता है, उस पॉलीमराइजेशन बोलते हैं उस चेन बनाने के प्रोसेस को, और उस चेन को बोलते हैं पॉलीमर। ठीक है, तो ये जो स्टायरीन है ये मोनोमर है Polystyrene का। तो स्टायरीन मोनोमर का ही बड़ा चेन बना के Polystyrene बनाते हैं। ठीक है, तो यहाँ देखिए ये जो है मोनोमर, ये स्टायरीन मोनोमर बोलते हैं इसको, C H two double bond C H, और इसमें एक बेंजीन रिंग अटैच है। ठीक है, ये मोनोमर है, इसको पॉलीमराइजेशन करके हम पॉलीमर बनाते हैं जिसको बोलते हैं Polystyrene. ठीक है, अब क्या है, सबसे पहले जो है Polystyrene जो यूज हुआ था स्टार्टिंग में, इनिशियली, मतलब सबसे शुरुआत में जो Polystyrene यूज हुआ था वो इसका दो प्रॉपर्टी के कारण यूज हुआ था। पहला है एक्सीलेंट डाइलेक्ट्रिक प्रॉपर्टी, इसका डाइलेक्ट्रिक प्रॉपर्टी जो था बहुत ही बढ़िया था और ऑप्टिकल Properties था वो भी अच्छा था। इसके चलते हम सबसे पहले Polystyrene का यूज हुआ था, उपयोग हुआ था। उसके बाद जो स्टायरीन जो होता है वो इथिली, इथाइल बेंजीन को प्रोसेस करके, मतलब इथाइल बेंजीन को डिहाइड्रोजिनेशन प्रोसेस करके 630 डिग्री पे तब हम बनाते हैं स्टायरीन। जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं कि ये बेंजीन रिंग है, सी टू एच फोर के साथ प्रोसेस करके इसको ये हम बना रहे हैं इथाइल बेंजीन। ठीक है, सी टू एच फाइव और ये बेंजीन रिंग के साथ अटैच है, ये इथाइल बेंजीन हुआ। इसको हम डिहाइड्रोजिनेशन प्रोसेस के साथ, मैग्नीशियम ऑक्साइड के साथ डिहाइड्रोजिनेशन प्रोसेस करते हैं 630 डिग्री सेल्सियस पे, तो इससे हम बनाते हैं स्टायरीन। मतलब जो मोनोमर है Polystyrene का स्टायरीन, वो इस प्रोसेस से बनता है। ठीक है, अब जो है स्टायरीन रूम टेम्परेचर पे जो स्टायरीन है उसका बॉइलिंग पॉइंट 145.2 डिग्री सेल्सियस होता है। ठीक है, रूम टेम्परेचर पे स्टायरीन जो है वो लिक्विड होता है और इसका बॉइलिंग पॉइंट बहुत ही कम होता है, 145.2 डिग्री सेल्सियस। उसका जो टेंडेंसी है सबसे मतलब अच्छा, सबसे स्ट्रॉन्ग टेंडेंसी जो है वो पॉलीमर हीट करने पे पॉलीमराइज हो जाता है और एक्सपोजर टू यूवी लाइट, और यूवी लाइट को भी एक्सपोज करता है। ठीक है, स्टायरीन जो है वो पॉलीमराइजेशन करके तीन मेथड के, पॉलीमराइजेशन का जो मेथड होता है तीन मेथड होता है जिससे हम स्टायरीन से Polystyrene बनाते हैं। ठीक है, तो पहला है मास पॉलीमराइजेशन या इसको टावर प्रोसेस ही बोलते हैं, दूसरा है सस्पेंशन पॉलीमराइजेशन और तीसरा है सॉल्यूशन पॉलीमराइजेशन। तो ये तीन प्रोसेस से हम Polystyrene को पॉलीमराइजेशन करके हम बनाते हैं Polystyrene. ठीक है, तो अब सबसे पहले हम देखेंगे मास पॉलीमराइजेशन या इसको बोलते हैं टावर प्रोसेस। मास पॉलीमराइजेशन से कैसे बनाते हैं हम स्टायरीन से Polystyrene.
तो मास पॉलीमराइजेशन या इसको बोलते हैं टावर प्रोसेस। तो styrene styrene is pre polymerise pre polymerized by heating without initiators at 80 degree Celsius for two days in pre polymerization kettle. मतलब एक प्री प्री पॉलीमराइजेशन केटल होता है, मतलब एक बर्तन होता है जिसमें हम स्टायरीन को 80 डिग्री सेल्सियस पे दो दिन के लिए हीट करते हैं, ठीक है, बिना कोई इनिशिएटर, बिना कुछ मिलाए, ठीक है। उसके बाद क्या करते हैं, मोनोमर, अब नेक्स्ट उसका क्या प्रोसेस है, monomer polymer mixture is then run into a tower, ठीक है। मोनोमर और पॉलीमर का मिक्सचर जो होता है उसके बाद हम टावर में रन करते हैं, which is fitted with heating and cooling jackets, जो कि हीटिंग और कूलिंग जैकेट वो टावर पे लगा रहता है। और टावर का जो टॉप होता है वो टेम्परेचर को मेंटेन करता है, ठीक है, 110 डिग्री टेम्परेचर मेंटेन करता है। और जो बीच का पोर्शन होता है वो 150 डिग्री टेम्परेचर मेंटेन करता है, और जो बॉटम का होता है वो 180 डिग्री टेम्परेचर मेंटेन करता है। टावर जो होता है उस टावर में तीन प्रकार का टेम्परेचर मेंटेन के लिए उसमें हीटिंग और कूलिंग जैकेट्स लगे रहते हैं। सबसे टॉप का क्या 110 होता है, बीच का 150 होता है, नीचे का 180 होता है। उसके बाद देखिए क्या होता है अगला step, high temperature at bottom ensure a high conversion. नीचे बॉटम में जो हाई टेम्परेचर होता है वो उससे क्या हमें इंश्योरिटी मिलती है कि मेरा जो कन्वर्जन रेट है वो बहुत हाई है, ज़्यादा है।
ये जो टावर प्रोसेस हम बता रहे थे यही टावर प्रोसेस है। ये है मोनोमर इनलेट, ठीक है, इधर से मोनोमर इनलेट करते हैं। दो पॉलीमराइजेशन वेसल होता है, दो पॉलीमराइजेशन के लिए दो बर्तन होता है, इसके थ्रू ये टावर में आता है। टावर में जो हीटिंग और कूलिंग ये जो है वो जैकेट्स हैं, और ये जो है हीटिंग और कूलिंग कॉइल्स हैं। ये सबसे पहले ऊपर टॉप का टेम्परेचर 110 होता है, सेंटर में 150 होता है, नीचे 180 होता है। और ये एक्सट्रूडर होता है, ठीक है, एक्सट्रूडर का जो ये हॉपर है इसी में ये टावर वाला अटैच रहता है। और ये क्या होता है, उसके अंदर से एक्सट्रूडर के जो माउथ से देखे होंगे आप, फिलामेंट निकलता है, ठीक है, और ये ठंडा होता है। उसके बाद ये जाता है ग्राइंडर में, ग्राइंडर जो है उसको कटिंग करता है छोटा छोटा पैलेट्स में। पॉलीमर जो आप देखे हैं, जो भी पॉलीमर आता है वो छोटे छोटे ऐसे ऐसे दाने आते हैं, तो यही जो फिलामेंट है उसको वो दाने में ग्राइंडिंग करता है और फिर वो स्टोरेज होता है, ठीक है। तो यही हो गया टावर प्रोसेस।
टावर का जो बेस होता है, ये जो टावर है इसका जो बेस होता है ये वो एक एक्सट्रूडर और एक ग्राइंडर से इंस्टॉल किया रहता है उसके फ्रंट पे, ठीक है। एक्सट्रूडर से जो फिलामेंट होता है वो निकलता है, फिलामेंट हो गया यहाँ इस टब में कूलिंग होता है और ये जाके ग्राइंडिंग होता है और ये स्टोर होता है और पैकिंग होता है, ठीक है। Base of the tower forms the hopper of an extruder from which melt emerges as filament which are cooled, disintegrated and packed, ठीक है। मतलब फिलामेंट है उसको डिसइंटीग्रेटेड मतलब ग्राइंडिंग ग्राइंडिंग करके उसको पैकिंग करते हैं। तो ये टावर प्रोसेस है, ठीक है। ये जो है ये टावर प्रोसेस है। टावर प्रोसेस से ही जो होता है मास पॉलीमराइजेशन या टावर प्रोसेस से ही स्टायरीन से Polystyrene बनाते हैं, ठीक है। अब आगे देखते हैं।
अब नेक्स्ट जो है वो है दूसरा प्रोसेस पॉलीमराइजेशन का जो है सॉल्यूशन पॉलीमराइजेशन। अब सॉल्यूशन पॉलीमराइजेशन से हम कैसे स्टायरीन से Polystyrene बनाते हैं उसके बारे में हम देखेंगे। आइए, Styrene and solvent are blended together and pumped through number of reactors with different heating zones. ठीक है, स्टायरीन और उसके सॉल्वेंट जो होते हैं वो एक साथ मिक्स मिला दिए जाते हैं, ठीक है, और उसको बहुत सारे नम, थ्रू नंबर ऑफ रिएक्टर्स, बहुत सारे रिएक्टर्स के थ्रू उसको अलग अलग हीटिंग जोन में पंपिंग किया जाता है, उसको मतलब डाला जाता है, पास करवाया जाता है, ठीक है। From the last reactor the polymer is run into devolatilizing vessels. सबसे लास्ट जो रिएक्टर होता है उसमें जो पॉलीमर होता है वो डीवोलेटाइजिंग वेसल्स में रन करता है, मतलब उसके थ्रू वो पास करता है। और लास्ट में क्या होता है कि at a temperature of 225 degree Celsius the solvent and the polymer are removed. मतलब 225 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर पे सॉल्वेंट और पॉलीमर दोनों वहाँ से बाहर निकाल लिए जाते हैं।
उसके बाद है condensed and polymer is fed into extruder unit. फिर पॉलीमर वहाँ से निकाल के एक्सट्रूडर यूनिट में हम डालते हैं और वहाँ क्या होता है, एक्सट्रूडर जो है वो फिलामेंट की तरह एक्सट्रूडेट करता है। फिलामेंट मतलब बोलते हैं जो पतला रस्सी की तरह आता है ना, उसको फिलामेंट बोलते हैं। फिर उसको हम क्या करते हैं, ग्रेनुलेट करते हैं और स्टोर करते हैं, मतलब उसको ग्राइंडिंग के थ्रू छोटा छोटा ग्रेनुअल बनाते हैं और फिर उसको पैकिंग करके और स्टोर करते हैं, ठीक है। Polymerization in solution reduces the exotherm but may lead to problem of solvent recovery and solvent hazards, ठीक है। अब हम देखते हैं तीसरा प्रोसेस जो है पॉलीमराइजेशन का। ये जो तीसरा पॉलीमराइजेशन का मेथड है ये है सस्पेंशन पॉलीमराइजेशन। तो इसको देखते हैं क्या होता है। In this process the monomer is suspended in droplets. मतलब इस प्रोसेस में जो मोनोमर होता है वो सस्पेंड किया जाता है, मतलब लटकाया जाता है ड्रॉपलेट्स में, ठीक है। The reaction is initiated by monomer soluble initiators such as benzoyl peroxide. इसमें जो रिएक्शन है वो मोनोमर सोलुबल जो इनिशिएटर होता है बेंजो बेंजोइल पेरोक्साइड, उसके उससे थ्रू रिएक्शन जो है वो शुरुआत होता है रिएक्शन का। उसके बाद है it is necessary to coat the droplets effectively with some suspension agent. मतलब जो ड्रॉपलेट होता है उसको कुछ सस्पेंशन एजेंट के साथ कोट करना, मतलब उस पर कोटिंग करना बहुत ज़रूरी होता है, जैसे कि polyvinyl alcohol, talc talc to prevent them cohering. Cohering से रोकने के लिए वो सबको उस सस्पेंशन एजेंट को कुछ ड्रॉपलेट्स जो होता है उसको सस्पेंशन एजेंट से कोट करना जरूरी होता है, ठीक है।
आगे का जो है वो देखते हैं क्या प्रोसेस होता है। The resulting particle size depends on the quality of the resulting particle size depends on the quantity of suspension agent and speed of agitation. जो पार्टिकल का क्वालिटी होता है वो डिपेंड करता है सस्पेंशन एजेंट और एजिटेशन का जो स्पीड होता है उस पर डिपेंड करता है पार्टिकल का जो क्वालिटी होता है। Following polymerization unreacted monomer may be removed by steam distillation and the polymer is washed and dried. जो पॉलीमराइजेशन होता है और जो मोनोमर होता है वो स्टीम डिस्टिलेशन के थ्रू रिमूव कर देते हैं मोनोमर जो होता है वो, और जो पॉलीमर होता है वो वॉश करके और ड्राई करके फिर हमें स्टोर और पैकिंग के लिए मिल जाता है सस्पेंशन पॉलीमराइजेशन के थ्रू। तो अभी हमने देखा तीन टाइप से मोनोमर प्रिपरेशन होता है, तीन टाइप के मोनोमर से पॉलीमर बनाते हैं, तीन प्रोसेस है। पहला मास या टावर प्रोसेस, दूसरा सस्पेंशन पॉलीमराइजेशन, तीसरा सॉल्यूशन पॉलीमराइजेशन। अब हम देखेंगे Structure-Properties Relationship, ठीक है। ये जो देख रहे हैं ये, ये Polystyrene है, ठीक है। अब इस, अब देखिए उसका स्ट्रक्चर प्रॉपर्टी में क्या रिलेशनशिप होता है, क्या रिलेशन होता है, उसके बारे में हम जानेंगे। PS is linear hydrocarbon polymer. Polystyrene जो है वो लीनियर हाइड्रोकार्बन पॉलीमर है, ठीक है। सेकेंड क्या है, due to steric hindrance of benzene ring causing stiffening, stiffening effect. Steric hindrance जो होता है बेंजीन रिंग का, उसके कारण जो होता है तो जो इसमें Polystyrene जो स्टिफनिंग इफेक्ट जो होता है वो स्टेरिक हिंड्रेंस के चलते, बेंजीन रिंग में जो स्टेरिक हिंड्रेंस होता है उसके चलते स्टिफनिंग इफेक्ट हमको मिलता है, ठीक है। टीजी ऑफ कमर्शियल पॉलीमर का जो टीजी होता है, ग्लास ट्रांजिशन टेम्परेचर, वो 90 डिग्री सेल्सियस से 110 डिग्री सेल्सियस तक होता है। Consequence, consequence of this TG value and amorphous nature of material make it hard and transparent at room temperature. मतलब जो नेचर है टीजी का, वो एमॉर्फस पॉलीमर का जो नेचर है उसी के चलते जो पॉलीमर होता है वो ट्रांसपेरेंट होता है रूम टेम्परेचर पे और हार्ड भी होता है, ठीक है। It is soluble in benzene, styrene, toluene. जो होता है Polystyrene वो बेंजीन में, स्टायरीन में और टोल्यूइन में सोलूबल होता है, मतलब घुल मिल जाता है, ठीक है। The presence of benzene ring in polystyrene having greater reactivity than polyethylene. जो है Polystyrene में जो बेंजीन रिंग अवेलेबल होता है या उपस्थित रहता है उसके चलते जो रिएक्टिविटी होता है इसका पॉली पॉलीथिलीन के चलते बढ़िया होता है, अच्छा ज़्यादा होता है, ठीक है। Due to phenyl group polystyrene is having limited chemical resistance. Phenyl group इसमें अवेलेबल रहता है उसके चलते जो इसका केमिकल रेजिस्टेंस होता है वो लिमिटेड होता है, मतलब कुछ केमिकल के साथ ये रिएक्शन कर जाता है, लेकिन पॉलीथिलीन जो है वो बहुत सारे केमिकल के साथ रिएक्शन नहीं करता है।
अब हम देखेंगे general properties of polystyrene. Polystyrene का जो जनरल प्रॉपर्टी है वो क्या-क्या प्रॉपर्टी है उसके बारे में हम देखेंगे, ठीक है। तो general property of polystyrenes are, उसका जो जनरल प्रॉपर्टी है वो ये फॉलोइंग निम्नलिखित है, ठीक है। हार्ड, रिजिड और ट्रांसपेरेंट थर्मोप्लास्टिक है। ये जो Polystyrene है वो हार्ड है, रिजिड है और ट्रांसपेरेंट है, ठीक है। दूसरा है लो कॉस्ट गुड मोल्डेबिलिटी, इसका जो कॉस्टिंग होता है वो कम होता है और मोल्डेबिलिटी जो होता है प्रोसेस करने के लिए जो प्रोसेसिंग, अ, मोल्डेबिलिटी होता है वो काफ़ी बढ़िया होता है। Low water absorption, good dimensional stability, water जो एब्जॉर्प्शन करता है वो बहुत कम करता है PS, और इसका जो डायमेंशनल स्टेबिलिटी होता है वो काफ़ी बढ़िया होता है। Good electrical insulation properties, colourability, मतलब जो इसका इंसुलेशन प्रॉपर्टी होता है, इलेक्ट्रिकल इंसुलेशन प्रॉपर्टी काफ़ी बढ़िया होता है, कलरेबिलिटी होता है इसमें, मतलब जिस कलर में चाहे हम इसको मैन्युफैक्चर कर सकते हैं। It is brittle in nature, ये नेचर में जो होता है मतलब जनरली PS जो होता है वो ब्रिटल होता है। Enable to withstand the temperature of boiling water, ये बॉइलिंग वाटर में भी इसको रखते हैं तो वो टेम्परेचर सह सकता है बॉइलिंग वाटर का, वो अपना उसमें शेप जो है डिफर नहीं करेगा, ठीक है। It is having mediocre oil resistance, mediocre oil जिसका जो होता है वो रेजिस्टेंस होता है, ये जो मटेरियल है वो मेडिकल ऑयल रेजिस्टेंस होता है, ठीक है। इसका जो स्पेसिफिक ग्रेविटी होता है वन पॉइंट जीरो फाइव होता है, ठीक है। अब हम इसका देखेंगे प्रोसेसिंग का बिहेवियर। Processing Consideration क्या क्या है इसका, जब इसको प्रोसेसिंग करते हैं तो क्या क्या हमें कंसिडर करना चाहिए किस किस पॉइंट पे, वो हम देखेंगे। पहला है अनमोडिफाइड ग्रेड से हैविंग नेग्लिजिबल वाटर एब्जॉर्प्शन। कुछ ग्रेड होते हैं जो अनमोडिफाइड होते हैं तो उसमें क्या है नेग्लिजिबल वाटर एब्जॉर्प्शन उस, उनके पे होता है, ठीक है। दूसरा specific heat of PS is less, PS का जो स्पेसिफिक होता है वो कम होता है, देयरफॉर उसके चलते higher plasticizing capacity machines should be used, जिसके चलते हम हायर प्लास्टिसाइजिंग कैपेसिटी का मशीन जो यूज करते हैं, ठीक है। Melts have good stability at processing temperature, processing temperature पे जो मेल्ट्स है, ये जो पॉलीमर मेल्ट करता है तो इसका जो स्टेबिलिटी होता है वो काफ़ी बढ़िया होता है। Generally no need to purge when shutting down, जब शटिंग डाउन करते हैं तो जनरली इस मटेरियल को PS जब यूज करें तो पर्जिंग करने का हमें जरूरत नहीं पड़ता है। Recycling percentage should not be more than पंद्रह से बीस percent in injection moulding. Injection moulding में जो रिसाइकलिंग मटेरियल जब हम यूज करेंगे तो उसका परसेंटेज पंद्रह से बीस परसेंट से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। Due to amorphous in nature polymer gives low mould shrinkage, ये जो पी एल Polystyrene होता है ये अमॉर्फस होता है, उसके चलते जो होता है ये मोल्ड श्रिंकेज बहुत कम होता है इसमें। Polymer melts are of medium viscosity but highly pseudoplastics, ठीक है। इसका जो पॉलीमर मेल्ट होता है उसका जो विस्कोसिटी होता है मीडियम होता है, लेकिन हाई बहुत ज़्यादा प्सूडोप्लास्टिक्स होता है, ठीक है। प्सूडोप्लास्टिक्स जो होता है उसके कंपेयर करें तो उसका विस्कोसिटी जो होता है मीडियम होता है।
अब हम देखेंगे इसका क्या क्या प्रोसेसिंग टेक्निक होता है, कौन कौन से प्रोसेसिंग के मशीन से हम इसको यूज करते हैं। पहला है इंजेक्शन मोल्डिंग। तो इंजेक्शन मोल्डिंग में जब हम Polystyrene यूज करेंगे तो क्या क्या पॉइंट हमें ध्यान में रखना होगा उसके बारे में हम देखेंगे। Plastic temperature in the process range from 200 degree Celsius to 250 degree Celsius for GPPS and 182 to 50 for HIPS grades. Polystyrene में जो ग्रेडिंग है वो बहुत सारे ग्रेडिंग है, उसके बारे में आगे बताएंगे आपको। लेकिन जो General purpose polystyrene जो हम पढ़ रहे हैं उसके लिए जो प्रोसेसिंग का टेम्परेचर का रेंज होता है वो 200 से 250 होता है। उस टेम्परेचर पर हम इसको प्रोसेस करते हैं इंजेक्शन मोल्डिंग मशीन में। और हाई इम्पैक्ट Polystyrene हिप्स के लिए जो ग्रेड होता है, हिप्स ग्रेड का जो पॉलीमर होता है उसके लिए जो हम प्रोसेसिंग टेम्परेचर यूज करते हैं वो है 180 से 250 डिग्री सेल्सियस तक, ठीक है। दूसरा क्या है, injection pressure R of 32 to 75 MPa depends on the grade of the material. जो इंजेक्शन प्रेशर होता है वो 30 से 275 मेगापास्कल होता है, वो जो मटेरियल है उसके ग्रेड पर डिपेंड करता है कि हमें कितना इंजेक्शन प्रेशर इस पर अप्लाई करना है। लेकिन जनरली जो इंजेक्शन प्रेशर का रेंज होता है वो 30 से 275 होता है। Typical mould temperature is 10 to 80 degree Celsius. Mould का टिपिकल जो टिपिकल मोल्ड टेम्परेचर जो होते हैं वो 10 से 80 डिग्री सेल्सियस तक हमको मेंटेन करना पड़ता है। अब हम देखेंगे एक्सट्रूजन प्रोसेस में जब हम यूज करते हैं तो क्या-क्या कंडीशन, क्या-क्या कंसीडर करते हैं पॉइंट, वो देखेंगे। एक्सट्रूजन में टिपिकल एक्सट्रूजन कंडीशंस क्या-क्या है। टेम्परेचर जो प्रोफाइल है वो 150 से 200 डिग्री सेल्सियस रहना है। Recommended screw L by D ratio जो होता है वो twenty five is to one से थर्टी इज टू वन तक रख लेते हैं। ये recommended screw L by D ratio है। फिर क्या होता है, recommended compression ratio two is to one to three is to one, ठीक है। अब एल बाई डी रेशियो और कंप्रेशन रेशियो जानने के लिए हमने एक अलग से वीडियो बनाया है, उसको देखें तो आपको समझ में आएगा एल बाई डी रेशियो क्या होता है, कंप्रेशन रेशियो क्या होता है, ठीक है। अब हम देखेंगे Polystyrene के क्या-क्या एप्लीकेशंस हैं और किस-किस फील्ड में क्या-क्या प्रोडक्ट इससे बनाए जाते हैं। तो सबसे पहले देखते हैं हाउस होल्ड, मतलब जो घर में यूज करते हैं Polystyrene के क्या-क्या बने चीज़ हम घर में यूज करते हैं। पावर बॉक्सेज, कॉम्स मतलब कंघी, टॉयज खिलौने, बैंगल्स चूड़ियाँ, बॉल पेन। ये जो पेन है, ये जो है ये Polystyrene का बना हुआ पेन है, ठीक है, ये बॉल पेन है। एक यूज एंड थ्रो पेन आता है, वो Polystyrene का नहीं बना होता है। लेकिन ये जो बॉल पेन आता है, ये जो मीटर पेन है, अब ये आप देख रहे हैं, ये भी Polystyrene का बना हुआ है। फिर से water jug, mug, plates, trays, racks, jar, ETC, जो बहुत सारे प्रोडक्ट हैं जो हाउस होल्ड में हम Polystyrene का यूज करते हैं, ठीक है। दूसरा है ऑटोमोबाइल। ऑटोमोबाइल मतलब गाड़ी वाड़ी में क्या-क्या पार्ट्स बनता है। Reflector, dome lights, display signs, automotive panels, covers, ये सब जो प्रोडक्ट है ऑटोमोबाइल में वो Polystyrene के बनाए जाते हैं।
तीसरा है इलेक्ट्रिकल या इलेक्ट्रॉनिक्स में क्या क्या बनाए जाते हैं वो देखिए। डिफ्यूजर बैटरी केसेज, डिफ्यूजर्स का जो बैटरी केस होता है वो बनाते हैं। इलेक्ट्रिकल कॉइल फॉर्म्स बनाते हैं। टीवी के जो कैबिनेट्स होते हैं वो बनते हैं। Refrigerators, door and body liners, floppy storage boxes, ये सब इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक्स में प्रोडक्ट बनाते हैं हम Polystyrene के। मेडिकल में भी कुछ प्रोडक्ट बनते हैं Polystyrene के, उसको हम देखते हैं क्या क्या बनते हैं। डिस्पोजेबल सिरिंज, मेडिकल में डिस्पोजेबल सिरिंज बनते हैं और भी बहुत सारे प्रोडक्ट बनते हैं Polystyrene के। पैकेजिंग, पैकेजिंग में क्या क्या बनाते हैं, थिन वाल्ड पैकेजिंग, ठीक है, पतला जो वाल्व होता है उसको पैकेजिंग करने के लिए हम Polystyrene का यूज करते हैं। Containers, disposable transparent containers, bottles, utility boxes, packaging of fishes etcetera. तो पैकेजिंग में इतने सारे हम यूज करते हैं Polystyrene का। उसके बाद होता आता है इंडस्ट्रियल। इंडस्ट्रियल में क्या क्या हम बनाते हैं मतलब वो हम देखते हैं। Battery cases, filling cabinets, quick dry emulsion paints, blade dispensers, foot rolls and lay flat produces boxes, produce boxes, ये सब जो है इंडस्ट्रियल में बनाते हैं। उसके बाद है बिल्डिंग। बिल्डिंग में क्या क्या यूज करते हैं, bathroom accessories like toilet seats, flooring and ceiling, ठीक है, टॉयलेट सीट हो गया, फ्लोरिंग हो गया, सीलिंग हो गया, चैनल एंड प्रोफाइल्स हो गया, वाल का दीवार पे जो टाइल्स लगाते हैं वो भी Polystyrene के बनते हैं, towel racks, window envelope and building. तो बिल्डिंग में हम इतने सारे एप्लीकेशन है Polystyrene के। ठीक है फ्रेंड्स, तो देखते रहिए आप plastics world. आगे के वीडियो में हम पढ़ेंगे Polystyrene कितने टाइप के होते हैं और उन सबका क्या-क्या Properties है, क्या-क्या एप्लीकेशन है। Thank you for watching plastics world.